Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Delhi Sultanate का पार्ट टू। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जब मोहम्मद गौरी लौट रहे होते हैं और उनकी डेथ हो जाती है और मोहम्मद गौरी के जो स्लेव होते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, वो Delhi sultanate की शुरुआत करते हैं और गुलाम डायनेस्टी की शुरुआत होती है। फिर गुलाम डायनेस्टी के बाद जो अगला वंश आता है वो आता है खिलजी वंश। तो आज हमें Khilji Dynasty के बारे में बात करनी, मतलब ये हमारा Delhi sultanate का पार्ट टू है। अच्छा, Khilji Dynasty जो है वो 1290 से 1320 AD तक रही। सबसे कम समय तक Delhi sultanate में पांच डायनेस्टीज हैं, गुलाम वंश है, खिलजी है, तुगलक है, सैयद है और लोदी है। तो सबसे कम समय तक, मतलब लगभग थर्टी ईयर्स, तीस सालों तक जो शासन करने वाला वंश है वो Khilji Dynasty है। ठीक है, अब Khilji Dynasty तो ठीक है, लेकिन आपने Ala-Ud-Din Khilji का नाम सुना होगा। तो Ala-Ud-Din Khilji पे मूवी भी बनी हुई है, तो अगर आप उसे देखते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ से भी पता चलती हैं। तो आइए हम सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि Khilji Dynasty कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है। ये पूरा जो आपका नदन पोर्शन है, जम्मू वाला, मतलब जो भारत का पोर्शन है, दिल्ली, पानीपत, लाहौर, मुल्तान, जोधपुर, है ना, हाजीपुर, ये जो सारा रीजन है ये पूरा आपका Khilji Dynasty के अंदर आता था। ये खिलजी राजवंश कहलाता था। अब सबसे पहला यहाँ पे सवाल ये बनता है कि एग्जाम में सवाल क्या बनेंगे, है ना। तो मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चन पेपर को यहाँ पे स्टडी किया और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आई हूँ जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। पहले उन क्वेश्चन के पैटर्न को समझते हैं और उस हिसाब से फिर आपको मदद पड़ेगी कि आपको पढ़ना कैसे है इस पूरे राजवंश को। तो देखिए, जैसे कि पहला क्वेश्चन था, which of the following constructed Alai Darwaza. Qutub Minar जो है, कुतुब मीनार के पीछे एक अलाई दरवाज़ा है, ठीक है। तो उस अलाई दरवाजे को किसने बनवाया था? तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा उसे बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, व्हाट वाज जकात। जकात क्या है? ठीक है, तो एक तो आपने जजिया सुना होगा। जजिया कर जो है वो एक धार्मिक कर होता है, एक रिलीजियस टैक्स होता है जो कि हिंदुओं से लिया जाता है। अब जो गैर हिंदू हैं, जो मुस्लिम कैटेगरी के हैं, तो उन मुस्लिम से भी एक रिलीजियस पर्पस के लिए टैक्स लिया जाता था जिसे जकात कहा जाता था। तो प्रश्न था कि जकात क्या है, तो tax on Muslim for the religious purpose zakat कहलाता है। तो जजिया और जकात में लेके कंफ्यूज नहीं होंगे, जजिया हिंदुओं पे इम्पोज होता था और जकात जो है वो मुस्लिम्स के लिए था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करेंगे। Which of the following was the first king to bring the standing army system. ऐसा पहला कौन सा रूलर था जिसने स्थायी सेना प्रणाली रखवाई? मतलब जैसे कि होता क्या था, जब युद्ध के समय होता था तब सेना को भर्ती करा जाता था, युद्ध लड़ने जाते थे, परमानेंट आर्मी नहीं हुआ करती थी।
ठीक है, जैसे कि आजकल परमानेंट आर्मी होती है ना, बीएसएफ वगैरह आपके पास है, तो फर्स्ट ऐसा कौन सा रूलर था जिसने परमानेंट आर्मी रखवाई थी? तो वो आंसर है आपका Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा परमानेंट आर्मी यहाँ पर रखवाई गई थी। ठीक, नेक्स्ट है, who was the first sultan who crossed Vindhya या फिर हु अटैक साउथ इंडिया। अगर हम भारत के मैप की बात करते हैं तो यहाँ पे जो विंध्यन रेंज आती है, विंध्यन रेंज को क्रॉस करना मतलब होता है साउथ इंडिया में प्रवेश करना, ठीक है ना। तो अगर प्रश्न आता है कि ऐसा पहला पहला कौन सा राजा है जिसने विंध्य को क्रॉस किया, या ऐसा पहला कौन सा सुल्तान है मध्यकालीन जिसने साउथ इंडिया पर हमला किया, तो सही आंसर हो जाएगा आपका Ala-Ud-Din Khilji. ठीक है, Alauddin Khilji is the right answer. Next question है, which of the following capture Ranthambore. Ranthambore आपको पता है ना, राजस्थान में नेशनल पार्क भी है, and killed Hamir Deva its ruler. तो मतलब रणथंभौर का राजा कौन था? तो हामिर देव था। रणथंभौर के किले को किसने जीता? तो आंसर आ जाएगा Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा उसे जीता गया और हामिर देव को मार डाला गया। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे पूरा आ, मैंने फॉर्मेट तैयार किया है। तो एक एक करके हम बात करना शुरू करते हैं। अब आपको parcham के एप्लीकेशन पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा। अगर इसके पहले आपको मैंने पूरा modern history कंप्लीट करा दिया और Delhi sultanate का जो पहला पार्ट है वो आपको parcham की प्लेलिस्ट से मिल जाएगा। ठीक है, लास्ट में आपके लिए दो क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है, तो फटाफट लिंक को शेयर कर दो। और पहली बार आ रहा है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं खिलजी की। तो खिलजी होते क्या है? तो बेसिकली ये तुर्क डायनेस्टी थी, है ना, ये तुर्क लोग थे जिन्होंने Delhi sultanate की शुरुआत की थी, कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके बाद इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान, आपको मैंने सिखाया सब कुछ, ठीक है ना। तो मतलब राजा का बेटा राजा होगा, इस तरीके से पूरा कार्यक्रम चल रहा था। तो ये जो कास्टिज्म चल रहा था, ये जो कास्ट सिस्टम चल रहा था, उसको खत्म करके, उस शासन व्यवस्था को खत्म करके जो इल्बरी तुर्क एक हाई पोजीशन पे माने जाते थे, उच्च दर्जे के समझे जाते थे, उनकी शासन व्यवस्था को खत्म करके सभी लोगों को समान अपॉर्चुनिटी देना ही क्या कहलाता है, खिलजी कहलाता है। यही शब्द है जो है वो खिलजी है। ठीक है, अब खिलजी वंश की शुरुआत की बात करते हैं तो नाम आता है गाजी मलिक का, गाजी सॉरी नाम आता है Jalaluddin Khilji का। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ से हम बात करते हैं हुआ क्या था। आपको पता है खिल, Khilji Dynasty की शुरुआत फिरोज खिलजी ने की थी और जब वो सुल्तान बन गया था तो उसने अपने आप को टाइटल क्या दिया था, जलालुद्दीन। तो Jalaluddin Firoz Khilji. आपको पता है अगर हमने Delhi sultanate की शुरुआत की थी गुलाब गुलाम डायनेस्टी से, तो वहां पर एक राजा हुआ करता था बलबन। तो बलबन के दरबार में जो सेनापति था वो था फिरोज खिलजी। तो बलबन के समय से ही उसको काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती थी फिरोज खिलजी को। और जब फिर बलबन के बाद उसके जो बेटे होते हैं वो अयोग्य होते, उतने ज़्यादा पावरफुल नहीं होते हैं, कैकूबाद का नाम आपने सुना होगा, तो उन सबको हटाने के बाद फिरोज खिलजी जो है वो Delhi sultanate पे बैठते हैं। तो कैकूबाद जो होता है उसके समय से इसकी पावर बहुत ज़्यादा बढ़ने लगती है क्योंकि बलबन की डेथ हो जाती है। और फिरोज जो कैकूबाद होते हैं वो उनको एक टाइटल, एक उपाधि देते हैं जिसको सहिस्ता खां के नाम से जानते हैं। तो प्रश्न आएगा फिरोज खिलजी को सहिस्ता खां की उपाधि किसने दी, तो आंसर हो जाएगा कैकूबाद ने। या सहिस्ता खान किसका टाइटल था, तो आंसर आ जाएगा फिरोज खिलजी का टाइटल था। तो कैकूबाद को मारने के बाद 1290 में किलोखरी नामक एक जो महल है जो कैकूबाद ने बनवाया था, वहां पर ही अपना राज अभिषेक करवाते हैं और दिल्ली के सुल्तान बन जाते हैं। तो ये जो फिरोज खिलजी ही अपनी कैपिटल भी जो है वो किलोखरी को ही बनाते हैं। तो यहाँ से Khilji Dynasty, तो इस तरीके से Khilji Dynasty की शुरुआत होती है। अब जब फिरोज़ खिलजी गद्दी पे बैठते हैं तो बलबन ने जो आयरन पॉलिसी स्टार्ट की थी, रक्त और लोहे की नीति, क्योंकि बलबन बहुत ही कट्टर था, कोई द, कोई अगर कुछ क्राइम कर देता था तो उसको सीधे मृत्युदंड दे दिया जाता था। तो उसकी बलबन की जो रक्त और लोहे की नीति थी उसको ख़त्म करके ये बहुत उदारवादी थे, बहुत लिबरल पॉलिसी थे, सभी धर्मों का सम्मान करते थे, इतना कोई कड़ा दंड किसी को नहीं देते थे। साथ ही साथ इनके समय में क्या हुआ, 4000 मंगोल इस्लाम धर्म में शामिल हो गए, क्योंकि हमेशा मंगोलों का आक्रमण जो है वो एशिया में होता ही रहा है, ठीक है। तो मंगोल जो थे 4000 मंगोल, इन्होंने इस्लाम धर्म को शामिल अडॉप्ट कर लिया किसके समय, Jalaluddin Firoz Khilji के समय, और इनको न्यू मुस्लिम का टाइटल दिया गया और ये लोग दिल्ली में रहने लगे, ठीक है, ये लोग दिल्ली में रहने लगे। अब अलाउद्दीन जो खिलजी थे उनके एक नेफ्यू थे, उनके एक भतीजे थे जिनका नाम, सॉरी जलालुद्दीन खिलजी के एक नेफ्यू थे, भतीजे थे जिनका नाम था Ala-Ud-Din Khilji, ठीक है। उनका पूरा पालन पोषण Ala-Ud-Din Khilji का फिरोज खिलजी ने ही किया और बाद में उनको अपना दामाद मतलब सन इन लॉ भी बनाया। तो Ala-Ud-Din Khilji कौन थे? गया जो आपके गयासुद्दीन खिलजी हैं या फिरोज खिलजी हैं, उनके नेफ्यू भी थे और सन इन लॉ भी थे। तो खुश होकर Ala-Ud-Din Khilji को इन्होंने गवर्नर ऑफ कारा बनाया। कारा कहाँ आता है? तो कारा जो है वो इलाहाबाद में आता है। तो Ala-Ud-Din Khilji कहाँ रहते थे? इलाहाबाद के गवर्नर के रूप में काम करते थे और बहुत ही एम बी एस, एम्बिशियस थे, मतलब वो चाहते थे कि जल्दी से जल्दी फिरोज़ खिलजी मर जाए और मैं गद्दी पे बैठ जाऊँ। अच्छा, फिरोज़ खिलजी जब गद्दी पे बैठे थे तो उनकी एज थी सेवेंटी ईयर्स, वो ऑलरेडी काफ़ी बूढ़े थे, ठीक है। तो अब उनको हटाने की चाह जो है Ala-Ud-Din Khilji के पास थी, बहुत एम्बिशियस थे। तो ये जाते हैं किसके पास? फिरोज़ खिलजी के पास, और कहते हैं कि मैं साउथ इंडिया जाना चाहता हूँ, मैं साउथ इंडिया जाना चाहता हूँ और वहाँ जाके कुछ राजाओं राजाओं से मिलना चाहता हूँ और राज्य पे कब्जा करना चाहता हूँ। तो Ala-Ud-Din Khilji को परमिशन मिल जाती है, तो वो गुजरात पे अटैक करते हैं फोर्टीन ट्वेल्व नाइन्टी थ्री में, और फिर देवगिरी जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है वहाँ पर ट्वेल्व नाइन्टी फोर में हमला करते हैं और बहुत ज़्यादा धन संपत्ति और वेल्थ को लूटते हैं। और वो जब वेल्थ इकट्ठा करके आते हैं, पैसा इकट्ठा करके आते हैं, तो Ala-Ud-Din Khilji फिरोज़ खिलजी को बोलते हैं कि आप आइए काड़ा इलाहाबाद और अपनी पूरी संपत्ति को, मतलब पूरा जो वेल्थ मैंने आपके लिए इकट्ठा किया है आप उसको ले जाइए।
ऐसा अलाउद्दीन खिलजी बोलते हैं। तो बिल्कुल काड़ा इलाहाबाद में फिरोज़ खिलजी आते हैं अलाउद्दीन खिलजी से मिलने के लिए और अलाउद्दीन खिलजी उनको धोखे से मार देते हैं और मारने के बाद पूरी सत्ता अपने हाथों में ले लेते हैं। तो 1296 में अलाउद्दीन खिलजी ने फिरोज़ खिलजी को मार दिया। अब जैसे ही फिरोज़ खिलजी मारे जाते हैं और ये बात उनकी बेगम को पता चलती है, तो बेगम क्या करती हैं, बेगम क्या करती हैं, अपना जो छोटा बेटा होता है, अपना जो छोटा बेटा होता है कादर खान, उसको गद्दी पे बिठा देती हैं। और अभी अलाउद्दीन खिलजी कहाँ है, काड़ा इलाहाबाद में है, ठीक है। जैसे ही अलाउद्दीन खिलजी को इस बात का पता चलता है तो वो दिल्ली की तरफ निकलता है और रास्ते में क्या करता है, जितनी भी उसने धन, धन संपत्ति ये गुजरात में और देवगिरी में जीती थी उसको पूरा बांटते हुए जाता है, जिससे लोग उसके फेवर में, जैसे कि इलेक्शन होते हैं तो पॉलिटिशियन भी क्या करते हैं, यू नो पैसे बांटते हैं, तो वैसे ही ये भी एक तरीके से पॉलिटिशियन ही तो है। तो जब ये दिल्ली की तरफ जा रहा है तो जो उसने वेल्थ इकट्ठा किया उसको वो बांटना शुरू करता है, जिससे लोग उसकी तरफ आएँ, ठीक है। और जैसे ही कादर खान को पता चलता है कि अलाउद्दीन खिलजी आ रहा है तो उसकी माँ और वो मुल्तान की तरफ चले जाते हैं दिल्ली को छोड़कर, और अलाउद्दीन खिलजी Delhi sultanate की गद्दी पर बैठ जाता है। तो अलाउद्दीन खिलजी का जो समय है वो 1296 से 1316 के बीच में आता है। तो आइए अब हम बात करेंगे अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, ठीक है। अब अलाउद्दीन खिलजी, ये मैंने बता दिया है आपको। अलाउद्दीन खिलजी ने नॉर्थ में भी कब्जा किया और साउथ में भी कब्जा किया, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नॉर्थ के इन्वेजन के बारे में, आक्रमण के बारे में। तो गुजरात, अब गुजरात में जब आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी तो अपने दो कमांडर्स होते हैं, एक उल्गू खान होता है और नुसरत खान होता है। तो नुसरत खान और उल्गू खान के नेतृत्व में गुजरात पे हमला करता है, सोमनाथ मंदिर को तोड़वाने का काम करता है। जो गुजरात के पोर्ट्स हैं, फोर्ट हैं, पोर्ट्स मतलब बंदरगाह हैं, उन पे भी कब्जा कर लेता है। और वहाँ पर नुसरत खान के द्वारा एक किन्नर को, एक स्लेव को खरीदा जाता है जिसका नाम रहता है मलिक काफूर। और मलिक काफूर को हज़ार दिनार देकर खरीदा जाता है, इसलिए मलिक काफूर को हज़ार दिनारी कहा जाता है। और मलिक काफूर को गिफ्ट कर दिया जाता है किसे, अलाउद्दीन खिलजी को। इसलिए आपने जब मूवी देखी होगी अलाउद्दीन खिलजी तो उसमें आपको ये मलिक काफूर का टाइटल देखने को मिला होगा, तो इसे हज़ार दिनारी भी कहा जाता है। तो इस तरीके से गुजरात के एरिया में कब्जा कर लिया जाता है बाय द उलूग खान और द नुसरत खान। इसके बाद रणथंभौर, राजपूता राजपूतन शासन में सबसे जो पावरफुल राजा होते हैं वो रणथंभौर के राजा होते हैं, जिनका नाम होता है हम्मीर देव। तो हम्मीर देव के पास जाते हैं और एक साल तक पूरा कब्जा करके रखते हैं और एक साल बाद हम्मीर देव को मार देते हैं, ठीक है। तो रणथंभौर पे भी कब्जा कौन कर लेता है, अलाउद्दीन खिलजी कर लेते हैं। इसके बाद चित्तूर। अच्छा, ये जो पूरी अलाउद्दीन खिलजी मूवी बनी है वो चित्तौड़गढ़ पर ही बनी है, ऐसा बोला जाता है, ऐसा मैं नहीं बोल रही हूँ, मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत में लिखा है कि रानी पद्मावती बहुत सुंदर थी और रानी पद्मावती इतनी सुंदर थी कि उनको प्रभावित होकर अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर हमला किया।
उस समय चित्तौड़ के राजा राजा रतन सिंह थे और उनके साथ आमिर खुसरो भी इस अभियान में गए थे। तो काफ़ी लंबे समय तक घेराबंदी करके रखते हैं, किले को घेर के रखते हैं और अंत में आत्मसमर्पण करना पड़ता है राणा राजा जो रतन सिंह होते हैं। इस तरीके से भी Ala-Ud-Din Khilji ने चित्तौड़गढ़ पर भी कब्जा कर लिया। तो गुजरात पे कब्जा किया, रणथंभौर पे कब्जा किया और चित्तौड़ में भी कब्जा कर लिया। इसके अलावा नॉर्थ में काफ़ी सारी जगहों पे इन्होंने कब्जा किए हैं, वो हम देखते हैं। अब चित्तौड़ पे जब कब्जा कर लिया तो इनके जो Ala-Ud-Din Khilji के छोटे बेटे थे उनका नाम था खिर्ज खान। तो खिर्ज खान को गद्दी पे बिठाल देते हैं चित्तौड़गढ़ की और चित्तौड़गढ़ का नाम बदल के खिरजाबाद रख देते हैं। तो खिर्ज खां के नाम पर ही खिरजाबाद चित्तौड़गढ़ का नाम रखा गया। इसके अलावा आप देखेंगे मालवा, धार, मांडू, उज्जैन, चंदेरी, इन सभी एरियाज में भी Ala-Ud-Din Khilji ने कब्जा किया। ये तो हो गई नॉर्थ की बात। अब ये क्रॉस करेंगे विंध्य को। विंध्य को क्रॉस करके कहाँ जाएंगे? साउथ इंडिया जाएंगे और ऐसा करने वाले ये मध्यकाल के medieval history के पहले सुल्तान कहलाएंगे। अच्छा, इनका जो पूरा का पूरा साउथ का इन्वेजन चल रहा है, साउथ का जो अभियान चल रहा है, उसके जो सेनापति हैं वो मलिक काफूर हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि Ala-Ud-Din Khilji के दक्षिण अभियान का सेनापति कौन था? मलिक काफूर या हजार दिनारी। इसका नाम क्या है? हजार दिनारी, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस किया था। गुजरात विजय के समय इसको खरीदा गया था हजार दिनार में। चलो, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमको कहाँ से मिलती? कोई ना कोई सोर्स होगा। मैंने स्टार्टिंग में भी आपको क्लियर किया कि हमारे पास सोर्स क्या है, जो बुक्स अवेलेबल है। तो बर्नी, बर्नी की एक पुस्तक है तारीख है फिरोज शाही, वहाँ से, और आमिर खुसरो की एक पुस्तक है जिसका नाम है खजायन उल फुतूत। इन दोनों बुक्स के जरिए हमको दक्षिण भारत के अभियान के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। तो सबसे पहले ये जाते हैं तेलंगाना। तेलंगाना में काकिया डायनेस्टी के राजा हैं राजा रुद्रदेव। तो राजा रुद्रदेव जो कि काकिया डायनेस्टी के राजा हैं, उनके पास हमला कर देते हैं ये। तो ये पहले ही हार मान जाते हैं और राजा रुद्रदेव अपने एक सोने का स्टैच्यू बनाते हैं, गोल्ड का स्टैच्यू, जो कि पूरा आ, क्या कहते हैं, सरेंडर किया हुआ एक स्टैच्यू बनाते हैं और मलिक काफूर को देते हैं कि भाई मैंने तो ऑलरेडी सरेंडर कर दिया है, मेरे पे हमला मत करो, जैसा आप बोलोगे हम तो वैसा करेंगे। तो राजा रुद्रदेव के तेलंगाना के जो काकिया डायनेस्टी के हैं उस पर कब्जा कर लेते हैं और रुद्रदेव के साथ काफ़ी अच्छा व्यवहार मलिक काफूर करते हैं। तो मलिक काफूर से खुश होकर राजा रुद्रदेव उनको कोहिनूर हीरा भी दे देते हैं। कोहिनूर हीरा याद आया, ब्रिटेन का क्राउन। तो रुद्रदेव ने खुश होकर कोहिनूर हीरा किसे दे दिया? मलिक काफूर को दे दिया। अब मंगोलों की बात करते हैं तो लगातार 12 बार हमले Ala-Ud-Din Khilji के समय मंगोलों के हुए, लेकिन सभी हमलों पर विजय प्राप्त किसको हुई? Ala-Ud-Din Khilji को हुई। अब Ala-Ud-Din Khilji ने अपने मिलिट्री के लिए रिफॉर्म किए। तो देखिएगा, मैंने पहले ही कहा था कि जैसे कि सेना कब आती थी, जब कभी युद्ध की स्थिति होती थी तब सेना आती थी। लेकिन Ala-Ud-Din Khilji एक ऐसे सेना सुल्तान थे जिन्होंने परमानेंट आर्मी, स्थायी सेना रखवाई। अब यहाँ पे सेना में जो एडमिशन्स होते थे, भर्ती होती थी, वो उनकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग होती थी। ऐसा नहीं है कि इसके पापा सेना में थे तो इसको भी सेना में धर रख लो, नहीं नहीं नहीं, क्वालिफिकेशन के आधार पर पूरा जो टेस्ट होता है, फिजिकल टेस्ट, तो सैनिक योग्यता के आधार पर इनकी सेना में भर्ती हुई हुआ करती थी, ठीक है ना। और सैनिकों का जो भी आर्मी में लोग भर्ती होते थे उनका हुलिया, हुलिया मतलब उनकी आइडेंटिटी कि कितने लंबे हैं, कितने छोटे हैं, कितने ताकतवर हैं, है ना, इस तरीके से उनका हुलिया भी दर्ज कराया जाता था, ठीक है। साथ ही साथ पहले क्या चलता था, इक्ता सिस्टम चलता था। आर्मी के जो लोग थे उनको ज़मीन का छोटा छोटा टुकड़ा दे दिया जाता था, लेकिन Ala-Ud-Din Khilji ने इल्तुतमिश के इस इक्ता सिस्टम को पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया और अब इन लोगों को वेतन देना मतलब सैलरी देना शुरू किया। तो कौन सा ऐसा राजा है जिसने सैनिकों को सैलरी देना शुरू किया था, वो Ala-Ud-Din Khilji थे, ठीक है। और इन्होंने परमानेंट आर्मी भी रखवाई, इक्ता सिस्टम को इन्होंने ख़त्म कर दिया, ठीक है। अब होता क्या था, जैसे कि घोड़े होते थे, घोड़ों को दागने का सिस्टम शुरू किया। मतलब एक घोड़ा है, पहले उसका फिजिकल टेस्ट देखा कि अच्छा है कि नहीं है, और फिर उस पर एक शाही मोहर लगा दी कि ये घोड़ा जो है वो आर्मी में भर्ती होने के लिए अच्छा है। क्योंकि होता क्या था, जब युद्ध की स्थिति बनती थी तो लोग अपने पुराने कमज़ोर बूढ़े घोड़ों को लेकर आ जाते थे जो युद्ध में परफॉर्म नहीं कर पाते थे। इसलिए Ala-Ud-Din Khilji ने घोड़ों पर मोहर लगाना या दागना उनको शुरू किया। अब घोड़े रखने वाले जो सैनिक थे उनकी दो कैटेगरी होती थी। एक कैटेगरी कहलाती थी वन आसपा, मतलब जिनके पास एक घोड़ा होता था, और जो लोग दो घोड़ा रखते थे उनको दो आसपा कहा जाता था। नॉर्मली जो सैनिक का यहाँ पे वेतन या सैलरी होती थी, ऐसा बुक्स कहती हैं कि 234 टंका के हिसाब से यहाँ पे सैलरी होती थी। जो एक्स्ट्रा घोड़ा रखता था उनको एक्स्ट्रा सैलरी भी दी जाती थी। तो घोड़ों को दागने का सिस्टम किसने शुरू किया था? Ala-Ud-Din Khilji ने। सैनिकों का होलिया दर्ज करने का काम किसने किया था? Ala-Ud-Din Khilji ने। परमानेंट आर्मी किसने रखी? Ala-Ud-Din Khilji ने। इक्ता सिस्टम किसने ख़त्म किया? Ala-Ud-Din Khilji ने। और सैलरी देना किसने शुरू किया? Ala-Ud-Din Khilji ने, ठीक है। अब इकोनॉमिक रिफॉर्म देख लेते हैं जो कि Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा शुरू किए गए। अब Ala-Ud-Din Khilji का ऐसा सोचना था कि जब लोगों के पास ज़्यादा पैसा हो जाता है तो लोगों में बहुत घमंड आ जाता है, जब लोगों के पास ज़्यादा पैसा आ जाता है तो लोग रिवॉल्ट करने लगते हैं, विद्रोह करने लगते हैं राजा के खिलाफ। इसलिए जो बड़े-बड़े धनी वर्ग थे जिनके पास बड़ी-बड़ी संपत्तियां थी, उन सभी लोगों की संपत्तियों को जब्त कर लिया। तो जिससे अलाउद्दीन के पास मतलब जो राज्य था, राज्य के पास ज़्यादा संपत्ति भी आई और इन लोगों की संपत्ति जो है जब्त कर ली। मतलब भूमि पर, ज़मीन पर नियंत्रण करने का काम भी किसने किया? Ala-Ud-Din Khilji ने किया। इसके अलावा इसने टैक्सेस में भी वृद्धि की। तो जो एग्रीकल्चर टैक्स होते थे तो हिंदुओं से 50% और मुस्लिमों से 25% उसके प्रोडक्शन का लिया जाता था। अब यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजियों के खिलजी के द्वारा चार प्रकार के टैक्स इम्पोज किए गए। पहला तो जजिया है, जो आपको पता है धार्मिक कर होता था हिंदुओं पे लगाना जाने वाला, तो पहला तो जजिया कर था। दूसरा था लैंड, जो ज़मीन आप रखते हो खराज जिसे बोलेंगे, खराज बोलेंगे तो भूमि का कर। चरी और घरी, इसने दो नए टैक्स इम्पोज किए, एक का नाम था चरी और दूसरा का नाम था घरी। अब ये क्या है, चरी का मतलब है आपके पास जो भी एनिमल है, जो दूध देने वाले एनिमल है, गाय भैंस है, उन पे आपको टैक्स देना पड़ेगा, वो चरी टैक्स कहलाता था। और घरी, जहाँ पे आपका घर बना हुआ है, तो जैसे कि आज भी हमारे घरों पे टैक्स लगता है, नगर पालिका नगर निगम टैक्स लेती है, तो घरी टैक्स। तो चरी और घरी दो नए टैक्स को लाने का काम किसने किया था, Ala-Ud-Din Khilji ने किया था। ठीक है, तो ये उसके इकोनॉमिक रिफॉर्म थे Ala-Ud-Din Khilji के। इसके अलावा अब इसने, जैसे कि मैंने कहा कि संपत्ति जब्त कर ली थी, अब जो दुआब का रीज़न था, दुआब का रीज़न तो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, यहाँ पर फसलें अच्छी होती हैं, तो इसका भी मापन शुरू किया और पूरे उसके इलाके में जितनी भी ज़मीन थी पूरी ज़मीन का माप किया। और माप करने के बाद एक नया शब्द आया मसाहत। मसाहत वो ज़मीन थी जो कि वास्तविकता में उपजाऊ थी, फर्टिलाइज थी, जहाँ पे एग्रीकल्चर फार्मिंग वगैरह की जा सकती थी। तो इसने पूरी की पूरी ज़मीन का क्या किया, मापन करवाने का काम भी किसने किया, Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा ही किया गया। अब मार्केट पे कंट्रोल, अच्छा एक चीज़ बताइए, जैसे कि आ, अगर सबको फ्री छोड़ दिया जाए तो सभी चीज़ें जो है वो अपने मनमानी कीमत से बिकेंगी। अगर मूल्य ज़्यादा होंगे तो लोगों की सैलरी भी ज़्यादा होगी। देखो पहले लोगों का सैलरी, जो मेरे पापा मेरे जब BANK में थे तो उनकी पहली जो सैलरी थी वो तीन सौ तैंतीस रुपये थी, फिर धीरे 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 बढ़ती गई, समझ रहे हैं ना आप। तो वो कब की बात है, वो एटीज़ नाइन्टीज़ की बात है, राइट। तो उस समय महंगाई उतनी नहीं थी, चीज़ों के दाम कम थे, एक रुपये में गेहूं, दो रुपये में चावल मिल रहे थे, उस हिसाब से सैलरी ठीक थी। जैसे जैसे दाम बढ़ने लगे तो सैलरी को भी क्या करना पड़ा, बढ़ाना पड़ा। तो Ala-Ud-Din Khilji ने सोचा कि क्यों ना मैं मार्केट को कंट्रोल करूँ। मार्केट को कंट्रोल करूँ मतलब जो सारी चीज़ें होती हैं, चाहे वो गेहूं हो चाहे चावल हो, हर एक चीज़ का कीमत जो है वो सुल्तान डिसाइड करेगा। कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी से कीमत डिसाइड नहीं करेगा और सुल्तान ने जो कीमत डिसाइड की है उसी कीमत पे जो है वो वस्तुओं को बांटा जाएगा। तो उसने मार्केट की सारी चीज़ों की जो कीमत है वो बहुत कम डिसाइड की थी, जिससे लोगों को सैलरी भी क्या करना पड़े, कम देना पड़े। ठीक है, इसके अलावा उसने Ala-Ud-Din Khilji ने क्या किया था, different type of market arrange किए थे। ठीक है, डिफरेंट टाइप ऑफ मार्केट, अनाज के लिए अलग, घोड़ों के लिए अलग, कीमती वस्तुओं के लिए अलग अलग मार्केट की शुरुआत भी किसने की थी, Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा ही की गई थी। अब हमेशा ऐसा नहीं होता कि आपने दाम कम कर दिए हैं तो हमेशा दाम कम रहेंगे और लोगों के पास हमेशा अवेलेबल रहेगा, आपको स्टोरेज भी करना पड़ेगा। कभी बाढ़ आ गई, कभी सूखा पड़ गया, तो आपके पास जो प्रोडक्शन हुआ है आपका वो कम हो जाएगा, तो लोगों को सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं हो पाएंगी। तो यही चीज़ किसने सोची, Ala-Ud-Din Khilji ने सोची। तो Ala-Ud-Din Khilji ने आज भी बड़े बड़े वेयर हाउसेस होते हैं ना, तो Ala-Ud-Din Khilji ने भी अपने शासनकाल में बड़े बड़े वेयर हाउसेस बनवाए थे, जहां पर वो इन खाने की सामग्रियों को रखा करता था। और जब भी ड्रॉट की कंडीशन, भूखे भुखमरी की कंडीशन आती थी, तब उस भंडारण से, उस स्टोरेज से जो खाना निकाल के गरीबों को बांटा जाता था। ठीक है, तो यहाँ पर जो father of public distribution system है, मतलब जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, उसका जनक भी Ala-Ud-Din Khilji को ही कहा जाता है। ठीक है, इसने बहुत सारे कुएं बनवाए, बहुत सारा वेलफेयर का काम भी जो है वो Ala-Ud-Din Khilji ने किया था। ठीक है, अब बाजार जो होते थे तो बाजार का एक सबसे बड़ा अधिकारी होता था, उसको सदर या रियासत कहते थे, और वही देखता था कि बाजार में सारी चीज़ें कंट्रोल है, कोई अपने मन से काम नहीं कर रहा है, जिसके पास लाइसेंस है वही दुकान लगाया हुआ है या नहीं, ये सारी चीज़ें होती थी। साथ ही साथ एक गुप्तचर डिपार्टमेंट, इंटेलिजेंस ब्यूरो होता है ना, उसकी स्थापना भी इसने की थी, जो कि डायरेक्टली सुल्तान के कंट्रोल में होता था। तो सदर या रियासत और गुप्तचर डिपार्टमेंट ये दोनों ही सुल्तान के नियंत्रण में होते थे और सुल्तान उनको देखने का काम करता था। तो एक बहुत बड़े you know historian रहे हैं एल्फिंस्टन, उन्होंने कहा है कि ये जो Ala-Ud-Din Khilji का समय था ये बहुत ही ग्लोरियस था। हालांकि बहुत क्रूर था, मूर्ख भी राजा था, लेकिन उसके बाद भी एक बहुत अच्छा राजा साबित होता है। इसने अपनी शक्तियों का अच्छे तरीके से प्रयोग किया, ऐसा अल्फिंस्टन कहते हैं Ala-Ud-Din Khilji के लिए। ठीक है, Ala-Ud-Din Khilji के बारे में अब हम बात करते हैं तो 1316 में इनकी डेथ हो जाती है और इनकी डेथ के बाद उनके बेटे होते हैं साहबुद्दीन, साहबुद्दीन के बाद मुबारक शाह और मुबारक शाह के बाद नसरुद्दीन खुसरो शाह। ये सभी लोग गद्दी पे बैठते हैं, लेकिन बहुत ही अयोग्य शासक होते हैं। मतलब मुबारक शाह खिलजी के बारे में तो बातें की जाती हैं, एकदम एकदम नशे में है ये व्यक्ति और लड़कियों की ड्रेस पहन के दरबार में बैठे हुए हैं, लड़कियों की ड्रेस पहन के जो है वो दरबार में आ जाते थे, मतलब एकदम अय्याशी चल रही है। इन्होंने अपनी सल्तनत पर ध्यान नहीं दिया और जब कोई राजा अपनी सल्तनत पर ध्यान नहीं देता तो वो सल्तनत धीरे धीरे खत्म हो जाती है। तो Ala-Ud-Din Khilji या Khilji Dynasty का जो अंतिम राजा था वो नसरुद्दीन खुसरो शाह था। इसको गद्दी से हटाकर गाजी मलिक या फिर गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक डायनेस्टी की नींव रखी। तो गयासुद्दीन तुगलक को गाजी मलिक के नाम से भी जाना जाता है। इसने नसीरुद्दीन खुसरो शाह की हत्या कर दी और खुद दिल्ली का सुल्तान बन गया। इस तरीके से Khilji Dynasty खत्म होती है और तुगलक वंश का आरंभ होता है। तो Delhi sultanate का जो पार्ट नंबर थ्री होगा उसमें हम तुगलक डायनेस्टी के बारे में बात कर रहे होंगे। तो क्वेश्चन है आपके लिए, अभी सेशन खत्म नहीं हुआ है, अभी कुछ और पॉइंट्स आपसे डिस्कस करने हैं। पहला क्वेश्चन है, who is the founder of the Khilji dynasty? Khilji राजवंश का संस्थापक कौन था? आंसर आप कमेंट में बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन है, who is the founder of the Tughlaq dynasty? Tughlaq वंश का राजा कौन था? इसका आंसर भी आप हमको कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब देखिए कुछ की पॉइंट है जो प्रीलिम्स को और वनडे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए तैयार किए गए हैं, तो वो देख लेते हैं। सबसे पहले अली गुरसाब। अली गुरसाब कौन है? Ala-Ud-Din Khilji का एक्चुअल नाम अली गुरसाब था। जब वो काड़ा इलाहाबाद में फिरोज खिलजी को मारता है और मरने, मर, मारने के बाद Ala-Ud-Din Khilji का टाइटल लेता है। इनका एक्चुअल नाम क्या था? अली गुरसाब था। तो प्रश्न आएगा Ala-Ud-Din Khilji का इनिशियल नाम क्या था? तो अली गुरसाब था। गाजी मलिक किसका नाम था? तो गयासुद्दीन तुगलक का नाम गाजी मलिक था। अब जो रिलीजियस ग्रांट्स होते हैं, धार्मिक जो अनुदान दिए जाते हैं, उनको बफ कहा जाता था।
अब जैसे कि आजकल हम ज़मीन को नापना है तो हम हेक्टेयर यूज़ करते हैं, मीटर, सेंटीमीटर, व्हाटएवर, हम अलग-अलग डायमेंशन यूनिट्स यूज़ करते हैं। तो भूमि को नापने के लिए Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा भी एक, अ, यूनिट लॉन्च की गई थी जिसका नाम था विस्वा। तो विस्वा क्या है? ज़मीन को मापने की एक इकाई है। अब एक इनका एक जो फाइनेंस डिपार्टमेंट होता था, जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट होता था, उसका जो हेड था उसको दीवाने मुस्तखरास के नाम से जाना जाता था। दीवाने मुस्तखरास क्या है? ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अगला है दीवान ए अर्ज, जो मिलिट्री, अ, था, मिलिट्री जो डिपार्टमेंट था उसको दीवान ए अर्ज कहा जाता था। और जैसे कि आज भी खड़ी भर्तियां होती हैं ना, वैसे उस समय भी खड़ी भर्तियां होती थी, सीधी भर्तियां। तो सीधी भर्तियों का जो डिपार्टमेंट था वो अर्ज़ मुमालिक कहलाता था। तो अर्ज़ मुमालिक और दीवान खास, इनका नाम आप याद रख लेंगे, ठीक है। अब मंगोलों का बारह बार आक्रमण जो होता है वो Ala-Ud-Din Khilji के समय होता है, इसलिए अपने किले को प्रोटेक्ट करने के लिए इस सीरी एक शहर की स्थापना करता है। तो आप ये देख सकते हैं ये सीरी फोर्ट है। तो सीरी फोर्ट या सीरी का किला किसने बनवाया था? Ala-Ud-Din Khilji ने बनवाया था। इसके अलावा अगर कुतुब मीनार के पीछे आप देखेंगे ये अलाई दरवाज़ा है। इस अलाई दरवाजे का निर्माण भी किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। साथ ही साथ निज़ामुद्दीन औलिया की जो दरगाह है उसमें जमात खाना का निर्माण भी Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा ही किया गया था। सो आई थिंक आपको Ala-Ud-Din Khilji और Khilji Dynasty के बारे में सारे फैक्ट समझ में आए होंगे जो प्रीलिम्स और वनडे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए तैयार किए गए हैं। यहाँ से आप मेंस राइटिंग में भी बहुत अच्छा प्रश्न लिख सकते हैं कि कौन-कौन से social, economic, religious reform Ala-Ud-Din Khilji के द्वारा किए गए, ये Ala-Ud-Din Khilji की शासन व्यवस्था कैसी थी, इस पे भी आप एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिख सकते हैं। तो जो लोग भी यहाँ पे मेंस की तैयारी कर रहे हैं हमारे प्यारे स्टूडेंट्स, वो लोग आज समय मिले तो आप एक छोटा सा आर्टिकल ज़रूर लिखिएगा कि Ala-Ud-Din Khilji के समय शासन व्यवस्था कैसी थी, ठीक है। तो thank you so much and हम फिर मिलेंगे Delhi Sultanate के पार्ट नंबर 3 के साथ, जहाँ पे हम तुगलक राजवंश के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक।